नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। UP Anganbadi bharti 2022 उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बावन हज़ार पदों पर यह आंगनबाड़ी भर्ती निकाली गई है। यदि आप भी उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आते हैं और आप भी आवेदन करके इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं, यह नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, आपके लिए सुनहरा अवसर है। आंगनबाड़ी से भर्ती से जुड़ा हुआ लेटेस्ट न्यूज़, ताज़ा अपडेट एक बार फिर से आप सभी व्यक्तियों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, आप घर बैठे स्वयं भी पता कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से कि किन ज़िलों में ऑनलाइन आवेदन भर्ती प्रक्रिया चल रही है। वैसे आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने ही वाले हैं, आप तरीका समझिए, फिर आप कभी भी घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से तरीका जान सकते हैं कि किस ज़िले में कब भर्ती निकाली जा रही है और किस ज़िले में अभी फ़िलहाल ऑनलाइन भर्ती चल रही है। दोस्तों, किन पदों पर निकाली गई है सुपरवाइज़र, आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, ये भी आंगनबाड़ी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज आप जानने वाले हैं। सभी जानकारी आपको step by step detail wise में बताई जाएगी और समझाई जाएगी। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। जो आंगनबाड़ी भर्ती के तहत आवेदन करने वाले व्यक्ति होते हैं उनके मन में सवाल चल रहा होता है, कब उत्तर प्रदेश में या फिर किसी और अन्य राज्य में भर्ती चल रही है जहाँ के वे रहने वाले होते हैं। वे गूगल क्रोम ब्राउज़र पर सर्च करते रहते हैं, कब भर्ती निकलेगी, कब आवेदन किए जाएंगे, किन पदों पर भर्ती निकाली गई है, कितनी योग्यता मांगी गई है, कैसे आवेदन किया जाता है, ये सभी जानकारी आज आपको बताई जाएगी। जैसे हमने अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है, आपको भी ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको लिखना है I C D S, I C D S, I C D S आपको लिखना है, फिर लिखना है आपको यूपी और सर्च कर देना है। जैसे हमने सर्च किया, हमारे सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा है H T T P S Bal Vikas U P dot G O V dot in. आपको दिख रहा है यहाँ पर आप ये पढ़ सकते हैं, उत्तर प्रदेश सरकार, government of U P I C D S department, Bal Vikas एवं पुष्टाहार विभाग, Uttar Pradesh N I C will not be responsible. यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको नीचे आना है और आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा नेशनल, यहाँ पर लिख रहा है दोस्तों आप नेशनल इबलम बाल, या फिर आप देख सकते हैं बाल विकास सेवा, नो your registration number. यदि आपके रजिस्ट्रेशन नंबर याद नहीं है, आपने पहले भी आवेदन किया था, आपका नंबर नहीं पड़ा है, लेकिन आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आप जानना चाहते हैं तो आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा है D P O contact service and scheme. तो दोस्तों आपको हम आपको बता रहे हैं कि आप आवेदन कैसे कर सकते हैं, कैसे अपने मोबाइल फ़ोन से चेक कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पर जैसे ये लिखा मिल जाता है I C D S U P, उसके नीचे आपको लिखा मिलेगा नेशनल इब्लियम आप बाल, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों ये समझिए आपको इस पर क्लिक करना है। हम जैसे क्लिक करते हैं हमारे सामने अगला पेज है वह ओपन हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों आप पढ़ सकते हैं, लिखा मिलेगा बाल विकास सेवा एवं पुष्ट विभाग उत्तर प्रदेश सरकार। पढ़ रहे हैं दोस्तों आप। फिर आपको यहाँ पर नीचे लिखा मिलेगा application form for recruitment of anganwadi worker, mini anganwadi worker और आंगनबाड़ी हेल्पर। देखिएगा दोस्तों आप। फिर आपको नीचे लिखा मिलेगा important instruction to fill online application form, online आवेदन प्रपत्र भरने के बारे में महत्वपूर्ण निर्देश। उसके बाद दोस्तों आपको आवेदन करने से पहले ये सभी इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ने होंगे। यदि आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका आवेदन फार्म जो आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे वह गलत भी भरा जा सकता है। फिर आप सोचेंगे कि हमारा नंबर तो नहीं आया है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पर ये लिखा है ऑनलाइन फार्म भरने से समय सभी प्रविष्टियाँ हिंदी में एवं नंबर अंक को अंग्रेजी भाषा में भरा जाएगा। प्रविष्टियाँ भरने के विशेष सुधारक ये आप देख रहे हैं दोस्तों इत्यादि का प्रयोग नहीं किया जाएगा। यदि आप प्रयोग करते हैं तो आपका आवेदन फार्म गलत माना जाएगा। यहाँ पर फिर लिखा है आवेदक को निर्देशित किया जाता है कि वे अपने ऑनलाइन आवेदन फार्म में से संबंधित व्यक्तिगत जानकारी जैसे कि पंजीकरण संख्या, जन्मतिथि, आधार नंबर, सामान्य आईडी आदि की किसी अन्य व्यक्ति से साझा ना करें। आवेदिका कृपया ध्यान दें कि ऑनलाइन आवेदन जमा करने के बाद इसमें किसी भी तरह के सुझाव के बदलाव अनुमति नहीं होगी। ऑनलाइन आवेदन पर पत्र हिंदी भाषा में उपलब्ध है, जिसे आवेदिका द्वारा अंग्रेजी व हिंदी यूनिकोड दोनों भाषाओं में भरा जा सकता है। ऑनलाइन आवेदन पत्र चार भा, चार भागों में भरा जाएगा। दोस्तों चार भागों में आपका आवेदन फॉर्म पूरा हो जाएगा। ये सभी इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ने हैं। हम दोस्तों आपको लेकर चलते हैं नीचे। यहाँ पर लिखा है आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिकाओं के रिक्त पदों हेतु संबंधित ग्राम सभा, वार्ड, ग्राम क्षेत्रों हेतु उसी गाँव सभा एवं शहरी क्षेत्रों हेतु उसी वार्ड की निवासी ही होना अनिवार्य है। यदि आप मान लीजिए किसी और ज़िले में रहते हैं और आप किसी और ज़िले के लिए आवेदन करते हैं, किसी ग्राम पंचायत के लिए आवेदन करते हैं किसी अन्य के, तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। आप जहां पर रहते हैं उसी आप ग्राम पंचायत के लिए या ज़िले के लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करते हैं हमारे सामने जो अगला पेज है वह आप देख सकते हैं ओपन हो चुका है। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है। आप स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी को समझिए जैसे हम समझा रहे हैं। जिला वेब परियोजना द्वारा सर्च करें आंगनबाड़ी रिक्तियों को खोजें। उसके बाद आपको यहाँ पर देखना है, यहाँ पर आपको लिखे मिलेगा। सबसे पहले आपको जनपद देखना है कि किस ऑनलाइन अभी फ़िलहाल करंटली में किस जनपद में भर्ती चल रही है। आपको इस पर यहाँ पर क्लिक करना है, ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा सभी के सामने ही। यहाँ पर आप देख सकते हैं आगरा पर आपको क्लिक करना है, आगरा ज़िले में भर्ती चल रही है। यह फर्जी है या रियल है उसके बारे में आपको बताया जाएगा। ऑनलाइन हम वैसे आप देख रहे हैं। उसके बाद आपको अपने ब्लॉक का चुनाव करना है, अपने ग्रामीण या शहरी में जहाँ पर आप रहते हैं, अपना ग्राम सभा वार्ड का नाम आपको चुनाव करना है, फिर अपने पद का नाम देखना है। इतनी जानकारी हम यहाँ पर भर लेते हैं। जैसे हम देखिएगा, हम ग्रामीण चुनाव कर लेते हैं, ग्राम सभा हमने चुनाव किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पद की आप देख सकते हैं, इस पर हम क्लिक करते हैं। हमने क्लिक किया, यहाँ पर दोस्तों लिखा है, ये सभी जानकारी हमने भर दी है। यानी कि इस जनपद में, इस ब्लॉक में, इस ग्रामीण क्षेत्र में और ग्राम सभा में यानी अकबरपुर में आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री पर यह पद खाली है, इसमें भर्ती चल रही है। आपको सर्च यहाँ पर कर देना है, ये ऑप्शन आपको दिखाई देगा। जैसे हमने सर्च किया, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अब यह देख सकते हैं कि जानकारी रियल है कि कैसी है, आप खुद ही समझिएगा। यहाँ पर जो हमने अब तक सर्च किया ये जानकारी आप देख सकते हैं। पद का नाम है आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री। उसके बाद विज्ञापन क्रमांक यहाँ पर आप देख सकते हैं ए डी वी दो हज़ार इक्कीस बाईस, विज्ञापन विषय ए डब्ल्यू डब्ल्यू रिक्रूटमेंट। ठीक है ना दोस्तों, कब यह भर्ती निकाली गई थी, यहाँ पर आप तारीख भी देख सकते हैं बारह नौ दो हज़ार बाईस, इसकी अंतिम तिथि तीस नौ दो हज़ार बाईस है, यानी कि तीस तारीख को यह भर्ती समाप्त हो जाएगी, फिर आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। यदि आप आगरा जिले के हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। आप इसी प्रकार से चेक कर लीजिएगा कि आपके जहाँ पर आप रहते हैं क्या वहाँ पर यह भर्ती चल रही है या फिर अभी तक नहीं चली है। यदि दोस्तों चल रही है तो आप आवेदन कर सकते हैं, कैसे उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। जैसे आप नीचे आते हैं फिर आप यहाँ पर ये देख सकते हैं वार्ड नंबर, रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र कोड, ये केंद्र कोड है, रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं। श्रेणी आपको इसी प्रकार सर्च करना है, इस यानी कि कुल एक पदों पर यहाँ पर ये भर्ती निकाली गई है। अगर यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे हमने क्लिक किया, क्लिक होने के बाद आपके सामने भी इसी प्रकार से अगला पेज ओपन हो जाएगा। जैसे हमारे सामने ओपन हो चुका है, यहाँ पर दोस्तों लिखा है आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिकाओं के मानदेय पर संविदा आधारित नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र। यहाँ पर नोट में लिखा है समस्त प्रविष्ट हिंदी में यूनिकोड आधारित, यहाँ पर लिखा है फंट में भरे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो तरीके आपको बताए गए हैं। सबसे पहले पंजीकरण, मोबाइल नंबर आपको डालना है, अपनी जन्मतिथि यहाँ पर आपको डालनी है। उसके बाद ये कैप्चा कोड आपको डाल देना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, आपका पंजीकरण पूरा कर लिया जाएगा। या फिर दोस्तों यहाँ पर लिखा है यदि आपने आपका पहले से ही पंजीकरण है तो आपको पंजीकरण डालना है अपना, यहाँ पर पंजीकरण नंबर, अपनी जन्मतिथि डालनी है और ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर डाल देना है और लॉग इन कर देना है। यानी दोस्तों जो कोई पहली बार आवेदन कर रहे हैं तो उन्हें सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा उनका रजिस्ट्रेशन संख्या नंबर बना दिया जाएगा, यानी कि पंजीकरण संख्या। उसके बाद आप कैप्चा कोड डालते ही आपकी आईडी लॉगिन हो जाएगी। फिर आपके सामने चार पृष्ठ ओपन होंगे, यानी कि चार पेज ओपन होंगे। वहाँ पर आपको जो जो जानकारी दी जाती है वह आपको फिल कर देनी होगी। कुछ दस्तावेज ऐसे हैं आपको स्कैन करने होंगे, अपलोड करने होंगे। तो आप नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर ये कार्य अपना पूरा कर सकते हैं। यदि आप स्वयं करना चाहते हैं अपने लैपटॉप से तो अपने लैपटॉप से भी ये कार्य आप पूरा कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश में टोटल यानी कि कुल मिलाकर पिछहत्तर जिले हैं। तो दोस्तों पिछहत्तर जिलों में ही ये भर्ती निकाली गई है। सबसे पहले आगरा जिले का इसमें नंबर लिया गया, उसके बाद और अन्य जिले का भी इसमें नाम शामिल होगा। जैसे तीस तारीख समाप्त हो जाती है, तीस तारीख के बाद अगले जिले में भर्ती प्रारंभ हो जाएगी। इसी प्रकार से आपको चेक करना है। और दोस्तों यहाँ पर जो योग्यता मांगी गई है, पहले दसवीं पास आवेदन कर सकते थे, लेकिन इस बार बारहवीं पास मांगा गया है। बारहवीं पास होना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों मान लीजिए आपके बारहवीं में जो है परसेंटेज वह बानवे परसेंट नंबर आए हैं, माफ़ कीजिए दोस्तों आपके बानवे परसेंट नंबर आए हैं। जो विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता या विकलांग महिला है और उनके यहाँ पर बयासी नंबर आए हैं या बहत्तर नंबर आए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले चुनाव इन विकलांगताओं विकलांग महिलाओं का, परित्यक्ता विधवा महिलाओं का चुनाव कर लिया जाएगा और उनका ही चुनाव होकर उन्हें नौकरी दे दी जाएगी। दोस्तों सबसे पहले इन ऐसी महिलाओं को ही वरीयता दी गई है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यदि हम उम्र की बात करें, एज की बात करें, एज लिमिट की, तो दोस्तों वह यह है इक्कीस वर्ष से लगाकर पैंतीस वर्ष के बीच में एज आपकी होनी चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। और क्वालिफिकेशन हमने आपको बताया कि ट्वेल्थ पास इसमें मांगी गई है। तो और जो आपके दस्तावेज है, आपका आधार कार्ड, मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र और दोस्तों ऐसे सभी ये दस्तावेज आपसे यहाँ पर मांगे गए हैं। आप आवेदन कर सकते हैं, आपके ज़िले का ही आपका मूल निवास होना चाहिए। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।